दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए Crick Bolly यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस घंटे को ताकि आपको मिल सके बॉलीवुड से जुड़ी हर खबर सबसे पहले।
दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं अक्षय कुमार और अजय देवगन की साल 1999 में रिलीज हुई फिल्मों के बारे में और साथ ही साथ हम जानेंगे इन फिल्मों के Box Office collection के बारे में और साथ ही साथ आपको बताएंगे कि साल 1999 में अक्षय कुमार या अजय देवगन कौन रहा था बॉलीवुड बॉक्स ऑफिस पर आगे। जी हाँ दोस्तों, अजय देवगन और अक्षय कुमार दोनों ही ऐसे अभिनेताओं में शामिल हैं जिन्होंने एक से बढ़कर एक सुपरहिट फिल्में दी हैं। चाहे फिल्में एक्शन की रही हो या रोमांस की, चाहे कॉमेडी की रही हो या एक्शन की, इनकी जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है। दोनों ही अभिनेताओं ने शानदार किरदार निभाए हैं। जहां दोस्तों, अगर आप अजय देवगन और अक्षय कुमार को एक अच्छा अभिनेता मानते हो तो इस वीडियो को जरूर लाइक करना। जहां दोस्तों, अगर वहीं बात करें अक्षय कुमार और अजय देवगन की साल 1999 की फिल्मों की, तो साल 1999 में दोनों ही अभिनेता लोगों के दिलों पर ऐसे छाए थे कि इनका किसी के पास कोई तोड़ ही नहीं था। दोनों ही अभिनेता बाकी सभी अभिनेताओं पर भारी थे। तो चलिए दोस्तों, आज हम आपको बताते हैं अक्षय कुमार और अजय देवगन की साल 1999 में कितनी फिल्में आई और किसने किया था बॉलीवुड पर राज। जहां दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं अक्षय कुमार के बारे में। तो दोस्तों, अगर बात करें बॉलीवुड के खिलाड़ी अक्षय कुमार की, तो अक्षय कुमार ने साल 1999 में टोटल 5 फिल्में की, जिसमें Aarzoo, zulmi, international khiladi, sangharsh और janwar जैसी शानदार फिल्में शामिल थी। और ये पांचों ही फिल्में ऐसी है जिनको जब देखो मजा आता है। पांचों ही फिल्मों में शानदार एक्शन और जबरदस्त रोमांस था। और अगर बात करें इन पांचों फिल्मों के Box Office collection के बारे में, तो इन पांचों फिल्मों ने लगभग 33 करोड़ रुपए का Box Office collection किया था, जिसमें अक्षय कुमार की janwar semi hit, international Khiladi average, sangharsh average, Aarzoo flop और zulmi फ्लॉप साबित हुई थी। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं अजय देवगन के बारे में। दोस्तों, अगर बात करें बॉलीवुड के सिंघम अजय देवगन की, तो आपको बता दें कि साल 1999 में अजय देवगन ने 7 फिल्मों में काम किया था, जिसमें गैर, takshak, Hogi pyar ki jeet, hum dil de chuke sanam, Hindustan की कसम, दिल क्या करे और kacche dhage जैसी शानदार फिल्में शामिल थी। और इन सातों ही फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर जमकर कमाई की थी। हालांकि गैर फ्लॉप हुई थी, takshak डिसास्टर, दिल क्या करे फ्लॉप, Hogi pyar ki jeet semi hit, Hindustan की कसम एवरेज, kacche dhage हिट और हम दिल दे चुके सनम हिट साबित हुई थी। दोस्तों, अगर वहीं बात करें Box Office collection के बारे में, तो अजय देवगन की इन सातों फिल्मों ने लगभग 81 करोड़ रुपए का Box Office collection किया था। तो दोस्तों, इस तरह से पता चलता है कि 1999 में जो 1999 साल था वो अजय देवगन के नाम रहा था और बॉलीवुड के किंग अजय देवगन ही साबित हुई थे। तो दोस्तों, 1999 में आपने किसको पसंद किया था और आपकी पहली पसंद कौन है, अजय देवगन या अक्षय कुमार? आप हमें कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा। मैं फिर मिलूंगा आपको एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you.